अब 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 आप सबी लोग का मेरे कॉर्ड ने व्लॉग में और आज का व्लॉग का सिर्वाद में कर रहा हूं पटना जंक्शन से यह देख लो बंदे वारत अभी जर्श में से आया राची से पटना अल्रेडी आप लोगों ने जर्णी देख लिया होगा फिलाल है ताइम देख लो वाई सब अभी रात का दस पंद्रह हो रहा है अपना कुछ होटल है पाटली पूत्र इस्टेशन से एक किलोवेटर दूर है पहले तो वहीं जाते हैं अभी एक नमबर प्लाटफोर्म में जाना होगा यह प्लाटफोर्म नमबर 8 है तो यहां से निकलते किया है कल सुबह चेक आउट है मारा 11 यह 12 वे तक हम लोग चेक आउट कर जाएंगे क्योंकि कल का मेरा फ्लाइड भी है चन्नाई का चन्नाई मैं किसले जा रहा हूं वह आप में से सभी को पता है लेकिन दिक्कत क्या है ना थोड़ा से कंफ्योजन है मुझे और वह कंफ्य और णाजारे किया है नजारे कुछ चैँ लग रहा है वागि सबसे मेन मैं देखता हूं वास्ट्रोम वास्रोम बड़ी आ एक सेकंड यह क्या खोकला है उपर में तो यह कुछ वास रूम है सच बता रहा है अगर अकेले आप इस रूम में रहो अब यहां पर बैट के हलका होते रहो और ऊपर आपका नाजर पड़े तो भी थोड़े दर के लिए आपका दिमाग सनक जाएगा चलो कोई नीग ठीक है ट्वालेटरी के नाम पर देख लो क्या दिया हुआ है वह भी लग रहा है किसी का यूस किया हुआ है कि यह देखो बाकी ऐसे ही है कुछ अपना होटल रूम लोकेशन की साब से ठीक है रूम बाकी अभी थोड़ा फ्रेश होते हैं चाय आता है तो लबली में से थोड़ा से चाय लेकर पी लेंगे एडिटिंग करना है मुझे एडिटिंग का प्लेट करते है अपना बैसा अभी जैस में फ्रेश होकर आयो और अब जैस चाय भी आ चुका है भाई सापी प्लेटी तना गंदा क्यों लग रहा है यार सब सही है देखो ना हाँ हाँ भाई इसमें तो सब्सक्राइब करते हैं चाय देखकर मैं बता रहा हूं बहुत अच्छा है और इस चाय को ना अच्छे दूद में बनाए गया है कुछ भी मिक्सिंग नहीं है इसमें धजब हेएम और दीख करता है वह से दूछा है मरे में यहार यूबए यह में यहीच काफी अच्छा लगता है जाय आपको बहुत बढ़ या मिलेगा यह चाय प्रिक्फर्स कर वाला कि आप देख रहा है तो यह तो यह जाता है तो यह तो यह जाता है वह दिल पर पत्थर रखके इतना चाहे में छोड़ा हूं लेकिन कोई बात नहीं अब हो गया यह अब पुरा एक कब भरेगी देखो अब इसमें सुगा रड़ करेगी मास्त साइड में हेटफोल लाकर बैठ जाएगी हांजी तो कल रात में होटल आने के बाद मैं वीडियो कंटीनियू नहीं कर वाया आप में देखा जो हम लोगों ने चाह पीया चाह पीने के बाद ना रात को अचानक से भूग लग गया वही पता नहीं भूग का क्या इलाज मेकप करना अच्छा बात है खराब थोड़ी नहीं हर को मेकप करता है यह लिफ्ट आगे आप न और एक चीज़ देख लो बिहार सरकार के आदेश अनुसार हमारे सभी कमरे रेस्टरांट और सरवजनिक छेत्रों में सराव लाना वा पीना प्रतिबंद लेकिन पिहार आना अब यह प्राउट चना वागड़ा सब कुछ मिक्स कर लिया और लवली अपना ब्रेक्फस्ट लाने कई है वहाँ पर यही होने वाला मिराज का ब्रेक्फस्ट हां जी तो ब्रेक्फस्ट करके आने के बाद अब हो गया हूं रेड़ी निकल रहे है एरपोट के लिए और हा यही है अपना चलो निकलते अल्रेड़े टाइम हो गया है देखलो बारा बजने वाला है अपना फ्लाइट है वैसे धाई बजे ग्यारा बजे का चेकवल टाइम था बढ़ा मैंने हाफ एना एक्स्ट्रा बोला था इनको तो इन्होंने दे भी दिया था एरपोट दिखा र है नहीं हम लोग आटो से आए तो पुलीस वाले ना बाहर ही रोक लेते हैं आटो को वो बता रहा कर आपको अंदर जाना है तो टोटो लेकर जाना होगा हम बोले चलो वाकर की चले जाते हैं अदरवाइस कार पगेरा तो अला हुए मैं देख रहा हूं कैप से भी आते तो अंदर तक जाता वो अब पता नहीं अंदर कितना जाना पड़ेगा इरिक सा बोल रहते हैं पचास रुपए लेंगे मैं बोला चलो चलते हैं यह पैदल टाइम भी है अपने पास सामने है एरपोर्ट दीख तो रहा है हमें पता नहीं वह है या उसके पीछे है यह पार्कि टुछ गजी गाता था थीन सो प्रम जाता होता फिर भी कुछ नहीं होता अगर चार्सों प्रम जाता था तो बस हो जाता इस बर अपर के तरफ लौंज है नीचे के तरफ तो कुछ है नहीं बस बैटने का जगा बने हुआ एक शोटा मोटा दो सौप है चाय काफी के खाना अपर के तरफ यहीं एक लाउंज है देख लो जैस्टो तो देख लो जी पटने एरपोर्ट का यह लाउंज है तो यहीं पर बैटके हम लोग अभी कुछ देख रहे हैं क्या ओडर कर सकते हैं अच्छली यहां का लाउंज का एक अच्छा बत क्या है ना कि आपको बस यहां पर क्या है आप लाउंज में आजाओ अगर कुछ आपको ऑडर करना है तो आप अराम से इधर बैठ सकते हो तो यह एक चीज है चाहे आप कॉफी ओडर करो दोसा ओडर करो चाय ओडर करो कुछ भी और यह देख लो यह कुछ मेन्यू है यहां का वीडियो को पॉस करक करने के यह फिर कुछ तो आप कॉमेंट करके बता देना कौन साइश्टेशन है तो हम लोग तो बस आसे बैट के टाइम पास कर रहे हैं और लवली का कुस्तों यह इफाइलिंग क्या काम आ गया तुमारा यह कुछ इंकम टेक्स का क्या फाइल वाइल भी करती है इसका क्या अब भी अगर ऑफिस वगर मैं काम कर रहे हो तो मैं ट्राइब करता हूं वही पर्चस करने का नहीं तो बार बार इसको क्या होता मेरा ही लैपटब लेना पड़ता है तो देख लो जी यहां पर अपना उत्तपम आचुका है जो कि लगबक तीन सो रुपए का है टेस्ट ब अगर कोई आसपास से तो बताना इंटरनेशनल और कोई आसपास से तो बताना इंटरनेशनल काँगा पटना से यह सामने में देख लो एर हिंडिया का फ्र के ओर अज बैटने का मन नहीं था बैट जा लेकिन चन्नी से जहां का हमारा फ्लाइट है नहीं तुम यहां सच यहां बैटने नहीं तेक कुछ रहा हूँ पाकि यह अपना सीट एक विंडो और एक आयल सीट है हांजी आपने इस फ्लाइट का जो डिपाचर टाइम था ना पटना एर्पोर्ट से दो पचास का था भी देख लो 2.48 हो गया रंवेर पे आ चुके हम लोग पस टेक ओफ कर नहीं वाल है अब को दिखेंगा नहीं सामने में मेरे को railway station भी दिख रहा है देखो मैं इसी station की बात कर रहा अच्छा भाजी फाइनली ही हम लोग फ्लाइट कर चुके हैं अच्छा है और उसके बाद का क्या प्रोब्राम है वहां जागे बताएंगे आप तो भाई सब देख लो हम लोग ने एक उक्मा लेनी है मैंने तो एर्पोर्ट में काया था मुझे भूग नहीं था ये लवली अच्छा हमें यह है वाईसा फ्लाइट तो वैसे बड़ा बोरिंग जा रहा है अबना कुछ कटे को भी नहीं है तरुबलेंस भी बहुत ज्यादा हो रहा है वैसे देख लो अपना फ्लाइट के स्पीड देख लो अभी 851 किलोमेटर पर हार के स्पीड से चल रहा है और एल लेशिए देख दीए उपना बेशच्टीव कि अर्शन कर चुके भी बड़ टाइम अच्छा में अच्छा लेंड कर चुके है और बीफोर तनग मा बढ़ी तो आपर हो रहा है उथोपियों एरलाइने मेरे सामने ही चन्णही ने मेरा स्वागर पारीश के साफ किया है वैस एक बात तो है चन्यी का वेदर इतना बढ़ी है ना भी मतलब हलकल का बारी सोड़ा है थंडड़ थंड़ा लगदा लगदा है वेच नहीं है इस बर बोल रहा हूं बड़ी आवेदर है बाई साब देख लो जैसे में बेल्ट के पास आया चलो हो गया काम निगलते हैं फट अ पारिस भी हो रहा है आज आएगा आए अगया चलो जा रहे हैं यहां से चन्नी सेंट्रल के तरफ आपको पता मैं जब भी आदा हूं तो वहीं पर अपना होटल बुक करता हूं तो भाई साफ फाइनली अभी हम लोग सेंट्रल पहुंच चुके हैं और आज सेंट्रल स्टे अब इसे हमारा पर्सों का फ्लाइट है लेकिन पता नहीं कि मेरे यहां इस्टे करना ज्यादा अच्छा लगता है अब होटल आगा है मेरा पीछे देख लो आज पता है रूम खाली नहीं है इंका वह बता रहा है आप साथ बहुत को रूम रेडी हो जाएगा मैं ठीक है आ अच्छा खासा बारिस लेकिन अच्छा लग रहा है वीगने में अच्छा लग रहा है लो जी फाइनली पहुंच चुक है हम लो ओटल सिप्सागर सिंस 1998 देख लो भाई चन्नाई लेंड करता ही सामान वागेरा लेकर मैं आ गया हूं यह थाटी इटली घाने के लिए रूम भी तो रेडी नहीं था प्रिंट करवाना पड़ेगा वीजा जो होता है रिटर्न टिकीट होता है यह सब काम तो मैं बता दूंगा आपको क्या के करवाना है दूसरा यह बात है हमको करनसी वगरा भी एक्स्चेंज करवाना है वह भी मुझे देखना पड़ा है तहां अच्छा रेट मिलेगा और भी अच्छा वह बढ़ाना है फ्ट्रा है यह सब पूबस्सकान करना प्यां रावराँ नाप्ता यारी यविवित वह लूसरा प्याएपे भी एक्ना प्यां आपको के जना लूबस्ट ईबस्ता भी ने वांगर्वाह जबस्ट मुझे एक्सान